नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप लोगों के पास टेक्नो कंपनी का फ़ोन है या फिर किसी और कंपनी का आप फ़ोन यूज़ कर रहे हो, बट वहां पर अगर आप फ़ोटो वीडियो क्लिक करने के लिए जाते हो लेकिन आपके कैमरे से फ़ोटो वीडियो क्लिक नहीं होती हैं या फिर आपका कैमरा एप्लीकेशन ओपन ही नहीं होता है, तो दोस्तों आपको यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ। मैंने अपना कैमरा एप्लीकेशन ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद यहाँ पर मान लीजिए अगर मेरे को कोई एक फ़ोटो क्लिक करना है तो यहाँ पर जैसे मैं क्लिक करने के लिए क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर कोई भी फ़ोटो क्लिक नहीं हो रहा है। इस तरीके से अगर मैं वीडियो पर क्लिक करता हूँ और वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर वीडियो भी हमारा नहीं रिकॉर्ड हो रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर जो मेरे को यहाँ पर मैसेज लिख के आ रहा है उसमें ये बताया जा रहा है the default storage is full, इस तरीके से करके यहाँ पर मेरे को एक मैसेज शो हो रहा है। तो अब हम इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे ये आपको यहाँ पे ध्यान से समझ लेना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर ऊपर देखना होगा, अगर आपका टेक्नो कंपनी का फ़ोन है तो आपको यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर किसी और कंपनी का फ़ोन है तो आपको हो सकता है इधर साइड में आपको एक सेटिंग का आइकन मिले। आपको यहाँ पर जो कैमरा एप्लीकेशन है इसकी सेटिंग में आना है। आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा स्टोरेज पार्ट, आपको इस पर क्लिक करना और इंटरनल स्टोरेज कर लेना। अगर आपका पहले से इंटरनल स्टोरेज है तो आपको एसडी कार्ड करना। अगर आपने एसडी कार्ड नहीं लगा रखा है, सिर्फ इंटरनल स्टोरेज है, तो दोस्तों आपको अपने फ़ोन से कुछ फ़ोटो या वीडियोस या एप्लीकेशन उनको डिलीट करना पड़ेगा, क्योंकि आपका जो फ़ोन है उसमें स्पेस नहीं बचा है इन फ़ोटो वीडियोस को रखने का, इस वजह से आपको ये प्रॉब्लम आ रहा है। अब यहाँ पर मैंने इंटरनल स्टोरेज सिलेक्ट कर लिया। अब मैं यहाँ पे बैक आता हूँ और यहाँ पर अब मैं फ़ोटो अगर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा फ़ोटो क्लिक हो रहा है। अभी चलिए यहाँ पर मैं इस तरीके से क्लिक करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो ये फ़ोटो हमारा क्लिक हो चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो। तो दोस्तों आज के इस वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं। आई होप आप लोगों को इस वीडियो से हेल्प मिली होगी। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली हो तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।